Hello everyone, welcome to M3 academy. और M3 academy के Telegram Channel पर स्टार्ट हुआ है super 100 M3 task, जिसमें आपको डेली एक 100% probability वाला TOPIC दिया जा रहा है। उस TOPIC पर आप, आपको हेडिंग भी हम दे रहे हैं किस हेडिंग में आपको फ्लैश कार्ड बनाना है। आपके खुद के नोट्स से आप उसमें फ्लैश कार्ड बनाएंगे और उस फ्लैश कार्ड को हमारे Telegram Group पर शेयर करेंगे। जिस फ्लैश, जिस भी मेंबर्स के फ्लैश कार्ड पर सबसे अच्छे रिएक्शन आएंगे उसको M3 academy की तरफ से अवार्ड या प्राइज दिया जाएगा। और इस टास्क में आप जो भी फ्लैश कार्ड शेयर करेंगे उसमें लैंग्वेज के साथ साथ में शेयर करेंगे। जैसे यहाँ पे आपने फ्लैश कार्ड बनाया फूड अडल्टरेंट का, तो फूड अडल्टरेंट का फ्लैश कार्ड बनने के बाद में आप इसमें लैंग्वेज के साथ अपना फ्लैश कार्ड सबमिट करेंगे। वहाँ पर लिखेंगे कि फूड अडल्टरेंट डिजीज़ और इसका है, और इसमें आप लिख देंगे कि हिंदी या फिर इंग्लिश। तो जो भी हिंदी वाले मेंबर्स होंगे उनको अलग ग्रुप में ऐड करेंगे, जो इंग्लिश वाले मेंबर होंगे उनको अलग ग्रुप में ऐड करेंगे। Super 100 M3 topics के दोनों के अलग-अलग ग्रुप्स बनाए जाएंगे और ग्रुप्स पर लाइव Mnemonics के सेशन कंडक्ट होंगे। मोस्ट पोटेंशियल क्वेश्चन जो पूछे जा सकते हैं, पोटेंशियल क्वेश्चन वहाँ पे अपडेट होंगे और क्विजेस भी वहाँ पे अरेंज किए जाएंगे, ताकि आप सबसे मोस्ट, मोस्ट जो पोटेंशियल क्वेश्चन है, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, उनको हम अपनी फिंगर टिप्स पर कर पाएँ। तो यहाँ पर जो पहला TOPIC हमने लिया है वो है food adulterant disease. Food adulterant disease में अपन शुरू करते हैं। आप सबने फ्लैश कार्ड बना लिया होगा और जिन जिन्होंने बनाया है उनके लिए सेशन है। तो यहाँ पे अपन ये टेबल को देखते हैं फूड अडल्टरेंट डिजीज को। तो यहाँ पे देखो फूड होता है, अडल्टरेंट होता है, टॉक्सिन है, डिजीज है, प्रोफाइलैक्सिस है और स्पेशल पॉइंट है। तो पहला अपन फूड ले लेते हैं। यहाँ पे दाल कैसे याद रखेंगे आप, देखो यहाँ जो दाल हो रही है ये क्या हो रही है, बॉयल दाल। तो बॉयल दाल से आप इसको याद करेंगे, बॉयल्ड दाल। तो दाल क्या हो रही है, बॉयल। तो बॉयल दाल, बॉयल दाल से क्या याद आपको रहने वाला है, बॉयल फॉर बनेगा बुआ। तो इसका जो टॉक्सिन होता है वो होता है B O A A, beta oxalyl amino alanine. तो बी ओ ए ए इसका टॉक्सिन होता है। और टॉक्सिन की जो फुल फॉर्म है उसको बदल के भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे क्या इसकी फुल फॉर्म है, beta oxalyl amino alanine, beta oxalyl amino alanine. तो अपन ने क्या देखा यहाँ पे, बॉयल दाल। तो बॉयल दाल से क्या बना इसका toxin, beta oxalyl amino alanine. और दाल से क्या बना, दाल। और दाल से यदि आप खाओगे तो दाल खाने से आपकी, आपको सटाइटी आ सकती है, मीन्स आपका पेट भर जाएगा। तो यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं अपन, प्लांट को लेथाइरस सटाइवस, लेथाइरस सटाइवस। अब होता क्या है, यदि आप दाल नहीं खाते हो तो आप में प्रोटीन की कमी हो जाती है और आपको थकान महसूस होती है। थकान को अपन क्या बोलते हैं, लेथार्जी। थकान को अपन क्या बोलते हैं, लेथार्जी। तो यहाँ पे इस बीमारी को क्या बोलेंगे अपन, लेथाइरिज्म। तो यदि आपने ऐसी दाल नहीं खाई, प्रोटीन नहीं मिला, तो आपको क्या होने लग, लग जाएगी, लेथार्जी मीन्स लेथाइरिज्म। तो यहाँ पे कुल मिला के बॉयल्ड दाल की स्टोरी है। बॉयल्ड दाल इतना से याद रखेंगे, बॉयल्ड मीन्स बुआ, इसका टॉक्सिन हो जाएगा, दाल से फूड दाल हो जाएगा।
आपने इसको नहीं खाया तो लेथार्जी होगी, मीन्स लेथाइरिज्म। अब दाल में अपन क्या मिलाते हैं, दाल दाल में अपन ऊपर से मिलाते हैं नींबू, दाल में ऊपर से क्या, लेमन, लेमन अपन ऊपर से मिक्स करते हैं और लेमन में क्या होता है, विटामिन सी। तो यदि आपको दाल में से टॉक्सिन हटाना है तो आप क्या मिला दोगे ऊपर से, लेमन मीन्स विटामिन सी। और द- मैंने शुरू में क्या ट्रिक बताई इसकी, बॉयल्ड दाल, तो इसको बॉयल करने से भी इसका टॉक्सिन हटता है, मीन्स पार बॉइलिंग एंड स्टीपिंग, ये सारे मेथड इसके टॉक्सिन हटाने के हैं। अब जो इसमें लेथाइरिज्म होता है उसके दो टाइप होते हैं, कौन कौन से टाइप होते हैं, एक होता है न्यूरोलेथाइरिज्म, एक होता है ओस्टियोलेथाइरिज्म। जो ह्यूमन में होता है, ह्यूमन, ह्यूमन के लास्ट में क्या आता है, एन, तो न्यूरोलेथाइरिज्म किसमें होगा, ह्यूमन में। और ऑस्टियोलेथाइरिज्म किसमें होगा, ओ फॉर ओनिमल, तो animal O for others, others means ये किसमें होता है, एनिमल्स में। अब यहाँ पे एक चीज है कि आप डाइट में यदि थर्टी परसेंट से ज़्यादा इस दाल को लेते हो दो से छः महीने तक, तब आपको ये डिजीज होने के चांसेस रहेंगे। और ये पंद्रह से पैंतालीस साल की एज में होते हैं। अब इसमें स्टिक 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 वाले स्टेजेस आती है, पहले latent, no stick, one stick, two stick and then cobbler stage, ऐसे इसमें स्टेज चलती है। तो न्यूरोलेथाइरिज्म किसमें आता होता है, ह्यूमन में, क्योंकि ह्यूमन के लास्ट में क्या लगता है, एन। और जो ऑस्टियोलेथाइरिज्म है वो अदर्स में होगा, मीन्स वो एनिमल्स में मिलता है। थर्टी परसेंट से ज़्यादा डाइट में आपको लेना है तब, वो दो से छः महीने तक आप रेगुलर लेते हैं तो आपको ये लेथाइरिज्म यहाँ पे होने वाला है। तो यहाँ पे अपन ने पहला जो फूड अडल्टरेंट है वो क्लियर किया दाल। सेकंड पे लग, चलते हैं अपन <coughs> मस्टर्ड ऑयल। इसमें क्या होता है, Argemone mexicana एडल्टरेंट है, टॉक्सिन होता है सेंग्वेनिन, सेंग्वेनेरिन, डिजीज करता है ये Epidemic dropsy. इसके टेस्ट के लिए अपन काम में लेते हैं nitric oxide and paper chromatography. तो इस बीमारी में क्या होता है, Epidemic dropsy में, Epidemic dropsy में हार्ट फेलियर हो जाता है। हार्ट फेलियर की वजह से इसमें बायलेटरल लोअर लिम्ब में एडिमा आ जाता है और साथ में क्या हो सकता है, एक तरह से फूड पॉइजनिंग है तो पेशेंट को डायरिया हो सकता है। बट ये किसको नहीं होगा, ब्रेस्ट फीड इन्फेंट को, क्योंकि वो तो ऐसा कोई टॉक्सिन बाहर से नहीं लेता है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो टॉक्सिन है वो कौन सा है, Sanguinarine. टॉक्सिन कौन सा है यहाँ पे, Sanguinarine. तो यहाँ पे Sanguinarine है, तो यहाँ पे Sanguinarine से एक संग होता है, सॉन्ग होता है Sanguinarine से। यहाँ पे एक सॉन्ग अपन पढ़ेंगे, सुनो ना संग मरमर। तो यहाँ पे सॉन्ग है, आपने सुना होगा, नहीं सुना हो तो यूट्यूब पे जाके इस सॉन्ग को सुन लो ताकि आपको ये ट्रिक यहाँ पे याद हो जाएगी। यहाँ पे क्या है, सुनो ना संग मरमर के लिए मीनारे, कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे। तो इसमें क्या है, सुनोना मीन्स, सुनोना मीन्स यहाँ पे होगा Sanguinarine, Sanguinarine, सुनोना मीन्स Sanguinarine. और सुनोना संग मरमर, मरमर मीन्स मस्टर्ड ऑयल के लिए संग मीनारे, मीनारे का अगेंस्ट मीनिंग, अगेन मीनिंग यही होगा कि यहाँ मैक्सिकेना की बात की जा रही है, मस्टर्ड की बात की जा रही है, तो कुछ भी नहीं है आगे, आगे मीन्स आर्जीमोन, आगे मीन्स क्या होगा यहाँ पे, Argemone mexicana, mexicana आज से दिल पे, तो दिल पे मतलब हार्ट पे, तो इसमें हार्ट पे क्या होने वाला है, फेलियर, हार्ट की बीमारी होने वाली है, हार्ट फेलियर।
और जब भी हार्ट फेलियर होता है तो क्या होता है, बायलेटरल लोअर लिम्ब में इडीमा होता है, क्योंकि हार्ट आगे ब्लड पंप नहीं कर पाता है तो बॉडी में जो भी है वो वीनस स्टेसिस होता है और बायलेटरल लोअर लिम्ब में इडीमा होता है। तो इस डिजीज में क्या मिलने वाला है, जो ये सॉन्ग बोल रहा है, सॉन्ग जो बोल रहा है वही यहाँ पे मिलने वाला है। यहाँ पर इन्फ्लामेटरी इडीमा मिलने वाला है, डायरिया मिलने वाला है। और ये जो सॉन्ग है एक लव सॉन्ग है, प्यार का सॉन्ग है, इसलिए इसमें क्या बढ़ेगा, पायरुविक एसिड। तो mustard oil, Argemone mexicana, sanguinarine, epidemic dropsy, इसमें आप क्या याद करेंगे, सोन, सॉन्ग, सॉन्ग क्या है, सुनो ना संगमरमर। तो संगमरमर से क्या बनेगा, Sanguinarine. Sanguinarine इसका टॉक्सिन है, Sanguinarine इसका टॉक्सिन है। और इस सॉन्ग में क्या क्या आता है, इसमें मीनारे आता है, मीन्स मैक्सिकेना हो जाएगा, आगे मीन्स यहाँ पे आर्जीमोन हो जाएगा, दिल आता है मीन्स ये हार्ट पे टॉक्सिक होता है। फिर भी आपको इसे याद नहीं करना तो अलग तरीके से भी आप याद कर सकते हो। जब यहाँ Sanguinarine आप लिखते हो तो यहाँ पे क्या लिखते हो, Sanguinarine में ए भी आता है और जी भी आता है, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, ए आर जी मीन्स क्या बन जाएगा यहाँ पे, Argemone, Argemone mexicana. तो Argemone mexicana में कौन सा टॉक्सिन होगा, Sanguinarine. ये आप यहाँ पे याद कर सकते हो। और डिजीज कौन सी होती है इसमें, Epidemic dropsy, जिसमें P four, P four pyruvic acid और पी फोर यहाँ पे अपन देख सकते हैं कि paper chromatography most sensitive test होता है इस टॉक्सिन के लिए, पेपर क्रोमेटोग्राफी। और डिजीज में पी फोर क्या होता है, प्रोटीन यूरिया, प्रोटीन यूरिया से यहाँ पे इडीमा हो सकता है। तो ये अपन ने यहाँ पे देखा Sanguinarine के बारे में, Sanguinarine, Epidemic dropsy. इसमें संग, संग रहना है, किसके संग रहना है, आपके, आपके मीन्स Epidemic dropsy. ये सबको क्लियर हुआ। Mustard oil, Argemone mexicana, sanguinarine और Epidemic dropsy. और भी आप याद करना चाहो तो यहाँ पे सेड याद कर सकते हो, सेड, Sanguinarine, Argemone mexicana और ड्रोप्सी। तो आगे अपन चलते हैं, अगला जो है Millet. Millet में क्या होता है, Crotalaria seeds या Jhunjhuniia, इसमें पायरोलिजिडोन होता है, Hepatotoxic होता है और Endemic ascites करता है। तो यहाँ पे हिंदी में अपन जो एंडेमिक को क्या पढ़ेंगे, एंडेमिक को पढ़ेंगे अपन अंडा। अंडा मीन्स क्या होता है, एग। तो यहाँ पे फोटो में आप एग देख रहे हो, यहाँ पे फोटो में आप एग देख सकते हो। तो यहाँ पे क्या हो रहा है एग में कि एग को अपन ऐसे ऐसे क्रोटल कर रहे हैं, इसको जमीन पे ऐसे अपन रोल कर रहे हैं, मीन्स इसको क्या कर रहे हैं, क्रोटल। और जो एग है वो काफ़ी ज़्यादा प्यारा एग है। यहाँ पे इसकी लुकिंग देखो, काफ़ी प्यारी लुकिंग इसकी है। तो काफ़ी प्यारा इस, इसका लुकिंग है एग का, और इसको अपन क्रोटल कर रहे हैं। तो मीनिंग क्या है यहाँ पे कि जो एग है, एग का मीनिंग क्या है यहाँ पे, एग का मीनिंग है अंडा, मीन्स क्या होगा यहाँ पे, एंडेमिक, Endemic ascites. तो काफ़ी प्यारा ये लुक लग रहा है। प्यारा का मीनिंग क्या है यहाँ पे, पायरोलिजिडीन, पायरोलिजिडीन। और प्यारा को क्या अपन बोलते हैं अलग लैंग्वेज में, लवली, मीन्स ये लीवर के लिए टॉक्सिक होगा, लीवर के लिए टॉक्सिक होगा। और आप इसे यहाँ पे क्रोटल कर रहे हो, क्रोटल का मीनिंग क्या है यहाँ पे, क्रोटालेरिया, क्रोटलेरिया या झुनझुन, Jhunjhuniia. आप इसको इसे हिला सकते हो, झुनझुन झुनझुन, तो झुनझुन एरिया ये इसमें इसमें अडल्ट्रेंट होगा। और यदि आपको उसको खाना है तो आप इसमें काफ़ी सारे Millet मिला के खा सकते हो, तो Millet इसका फूड हो गया। तो यहाँ पे अपन ने देख लिया। नेक्स्ट अपन लेके चलते हैं आपको क्लेविसेप्स पर। तो क्लेविसेप्स याद करने के लिए आपको क्या करनी है, क्लैपिंग। तो आप क्या कर रहे हो, क्लैपिंग बजा रहे हो, क्लैपिंग कर रहे हो, क्लैपिंग बजा रहे हो। यहाँ पे क्या कर रहे हो आप, क्लैपिंग बजा रहे हो। क्लैपिंग बजा रहे हो क्या मतलब क्या है, बजा रहे मीन्स बाजरा। तो इसमें जो फूड होता है वो क्या होता है, बाजरा, wheat और सोरगम। तो ये आप कोई सॉन्ग, कोई भी सॉन्ग गा रहा है उसके लिए क्लैपिंग कर रहे हो मीन्स सोरगम, और बज, क्लैप बजा रहे हो मीन्स बाजरा, क्लैप बजा रहे हो यहाँ पे, तो क्या हो गया ये। तो Claviceps purpurea किस किस में होता है, बाजरा, सोरगम, wheat, इन सब में होता है। और क्लेविसेप्स तो Clavine alkaloids होता है, Ergotism इससे बीमारी होती है, और इसको रिमूव करने के लिए ट्वेंटी परसेंट साल्ट वाटर काम में लेते हैं। तो हमारा जो माइग्रेन का सेशन है यूट्यूब पर वो आप अटेंड कर सकते हैं। उसमें क्या है कि पूरा अर्गोट समझाया, अर्गोट के अगोनिस्ट कौन कौन से होते हैं और इनके क्या क्या इफेक्ट होते हैं। आपको पता है कि ये वैसो कंस्ट्रिक्शन कर देता है, जिसकी वजह से पेलर और गैंग्रीन, सेंट एंथोनीज फायर यहाँ तक की डिजीज हो सकती है। सेरेब्रल वैसो कंस्ट्रिक्शन करता है, जिससे कौन सी बीमारी सही हो सकती है, माइग्रेन। तो ये सब अपन ने देखा है। और अर्गोट को अपन इस्चेमिक हार्ट डिजीज, जिनको भी कार्डियक हिस्ट्री है उसमें अपन अवॉइड करते हैं। ऐसे ये सब चीज़ें अपन ने उस सेशन में देखी है। तो ऐसे अपन ने वन पेज में समराइज किया फूड के अडल्ट्रेंट को, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका फ्लैश कार्ड आप बना के रखेंगे और रिपीटेडली इसको रिवाइज करते रहेंगे। इस टॉपिक पर जो भी हाई यील्ड क्वेश्चन होंगे वो हमारे Telegram Group पर आप देख पाएंगे। Thanks for watching, happy learning.